आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक जटपट पहुँचाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान मार्च में भारत के पाम तेल के आयात में फिछले महीने के मुकाबले 18.7 फीजदी का उच्छाल आया है वेपारियों ने सुरज मुखी के तेल के सुरक्षित विकल्प बर जोर दिया है क्योंकि यूकरेन से अब ज्याद समय तक सुरज मुखी के तेल का आयात संबब नहीं रह गया है भारत द्वारा पाम तेल की अधिक खरीदारी से मलेशिया के पाम तेल वायदा कारोबार को बल मिल सकता है भारत दुनिया में खाद तेलों का सबसे बड़ा आयातक देश है मार्च महीने में देश में 5,49,793 टन पाम तेल का आयात किया गया जो फरवरी में किये गए 4,54,794 टन से अधिक है ये जानकारी Solvent Extractors Association of India यानि की C ने एक वक्तव्य जारी कर दी है वक्तव्य में कहा गया है कि भारत ने मार्च में 2,12,484 टन सुरज मुखी तेल का आयात किया था जो फरवरी में किये गए 1,52,220 टन से अधिक है ऐसा युद शुरू होने से पहले युक्रेन द्वारा बेजी गई कुछ खेपों के भारत पहुँचने से हुआ वक्तव्य में कहा गया चूकी अप्रेल में युक्रेन से कोई खेप नहीं आई लिहाजा सुरज मुखी के तेल का आयात घट कर 80,000 टन के आसपास रह सकता है यह खेप मुख्य तोर पर केवल रूस और अर्जंटीना से आई की भारत ने रिकॉर्ड उच कीमत पर रूस से 45,000 टन सुरज मुखी के तेल के आयात का अनुबंध किया है भारत को यह करार इसलिए करना पड़ा कि युक्रेन से आपूर्ती में कमी आने के बाद स्थानी बजार में खादे तेलों के दाम बढ़ने लगे थे सी ने कहां कि देश में सोयबीन तेल का आयात फरवरी के 3,56,594 टन के मुकावले घट कर मार्च में 2,99,421 टन रहे गया युरूट कोट माकेट टाइम्स टीवी आपके प्रोड़क्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तर बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान